सबको जय मसीह की। और आज प्रभु ने मेरे हृदय में डाला कि मैं आपके फाइनेंस के लिए प्रार्थना करूँ, यानी आपके धन के लिए। चलिए एक वचन देख लेते हैं सबसे पहले, फिलिप्पियों की पुस्तक उसका चौथा अध्याय और उसका 19 और 20 लिखा है, मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है, तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा। हमारे परमेश्वर और पिता की महिमा युगानुयुग होती रहे। आमीन। जब हम प्रभु में आते हैं, प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार करते हैं, तो कई तरह की परीक्षाएँ होती हैं, आती हैं। शैतान भी होता है। लोग सोचते हैं कि हमें शैतान तंग कर रहा है या हमारे जीवन में बंधन है, रुकावट है, जो कि सही सोच रहे हैं वो लोग। ऐसा ही होता है। मगर एक खास बात जो आज के दिन मैं आप सभी को समझाना चाहता हूँ कि शैतान का एक गुप्त हमला भी होता है और वो आपके धन पर, पैसे पर करता है। आप देखेंगे कि आपके पैसे गायब हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, पूरे नहीं पड़ रहे हैं। बजट कितना ही बढ़िया क्यों ना बना लिया जाए, तो भी पैसे पूरे नहीं हो पा रहे हैं। समझ में नहीं आता कि पैसे कहाँ जा रहे हैं। पैसे खर्च होते चले जाएँगे, ऐसा लगेगा कोई बचत नहीं है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि शैतान गुप्त रीति से आपके धन पर हमला करता रहता है। और यदि हमारा जीवन सही नहीं है, प्रभु यीशु मसीह के साथ हम नहीं चल रहे हैं ईमानदारी के साथ, तो बहुत सी बातें हो सकती हैं। और इनमें से कई प्रकार के हमले वो हमारे जीवन में करता है। उनमें एक खास हमला हमारे धन पर करता है, जिसे इंग्लिश में फाइनेंशियल अटैक बोलते हैं, यानी धन पे हमला, मसीह लोगों के धन पर हमला। और आप देखेंगे कई बार आप पैसे पैसे के लिए मोहताज हो जाएँगे। कई लोगों को लोन लेना पड़ेगा, उधार मांगना पड़ेगा।
और कई बार तो अपने घर की कीमती वस्तुओं को गिरवी रखने की नौबत आ जाती है। जब हम प्रभु यीशु मसीह में आ गए तो फिर ये चीज़ें क्यों होती? ये चीज़ें इसीलिए होती हैं कि शैतान गुप्त रूप से हमला कर रहा होता है और हमें पता नहीं होता है, या हमें समझ में नहीं आता, या हमें समझाया नहीं जाता, या हमें ऐसे अगुवे या चरवाहे नहीं मिले जो इन बातों पर गौर करें या हमें समझाएं, सिखाएं। तो इन्हीं बातों के लिए परमेश्वर की आत्मा ने मुझे अगुवाई किया है कि मैं अपने मसीह भाई और बहनों के लिए इस भेद को खोलूं कि जिस दिन आपने यीशु मसीह को स्वीकार किया था, तीन साल पहले, पाँच साल पहले, दस साल पहले, दो महीने पहले या दो दिन पहले या दो घंटे पहले, आपके फाइनेंस पर, आपके धन पर शैतान निरंतर हमला करता रहता है। तो फिर क्या करना चाहिए? प्रार्थना कीजिए। जैसा मेरे पुराने वीडियोस में मैंने बताया है कि उन पैसों को, उन पैसे में से कुछ अंश गरीब लोगों को दीजिए ताकि आप पर प्रभु की कृपा, दया और बरकत बनी रहे। ऐसे अगुवों को मत दीजिए जो इस संसार के हैं, जो इस संसारिक रीति से धनराशि बटोर रहे हैं, पर उनको दीजिए जिनको वाकई ज़रूरत है। जब आप दूसरों के लिए काम आएंगे तो प्रभु आपके धन पर अनुग्रह करेगा और कम से कम गरीबी का बंधन नहीं लगने देगा। जो वचन पर चलता है वो कल्याण पाता है, जो वचन नहीं मानता वो नष्ट हो जाता है। प्रार्थना करने से पहले मैं एक बार फिर से इस वचन को पढ़ना चाहूँगा। मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है, सारा धन महिमा सहित प्रभु यीशु मसीह में है, तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा। वही करेगा पूरी, यानी यीशु मसीह पूरा करेगा और कोई नहीं। हमारे परमेश्वर और पिता की महिमा युगानुयुग होती रहे, आमीन। ठीक है, वचन हमें समझाता है कि आपकी घटी को, कमी को यीशु मसीह ही पूरा करेंगे। चलिए प्रार्थना कर लेते हैं।
धन्यवाद पिता परमेश्वर। जितनी महिलाएँ हैं, जितनी बहनें हैं, जितने सिस्टर हैं, बड़ी आदर के साथ अपना सिर ढक लीजिए, अपना सिर ढक लीजिए। जितनी महिलाएँ हैं अपना सिर ढक लीजिए। बिना आदर मान सम्मान के कुछ भी नहीं है। जैसे जैसे आप मेरी बातों को सुनकर अपना सिर ढक रहे हैं, कृपा आप पर आने जा रही है। मैं सच कहता हूँ, जितनों ने मेरी प्रार्थना पर, मेरी शिक्षा पर मन लगाया है, क्योंकि मैंने कुछ भी वचन से बाहर नहीं कहा है, सभी पर कल्याण होता चला जाएगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर। पिता, बहुतों ने सिर ढक लिया है, बहुत से सिस्टर्स ने अपने सिर को ढक लिया है, और जो भाई भी सुन रहे होंगे उन पर भी कृपा दृष्टि करने जा रहे हैं। मैं देख रहा हूँ कई स्वर्गदूत उतर रहे हैं, और ये स्वर्गदूत जेंट्स के यानी कि भाइयों के, ब्रदर्स के पॉकेट को टच कर रहे हैं, पर्स को टच कर रहे हैं, बैंक बैलेंस को टच कर रहे हैं, और उनके काम काज पर अनुग्रह लेकर आ रहे हैं। पैसा पूरा नहीं होता है। कुछ लोग कह रहे हैं कि पैसा पूरा नहीं होता, चाहे जितना कमा लो, चाहे जितना बचाने की कोशिश करो, बचता नहीं है। यदि आप में से कोई ये है तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएँ कि वो आप ही हैं। कई बहनों को मैं देख रहा हूँ रोते हुए, बिलखते हुए, इतना खर्चा है प्रभु, इतना खर्चा है प्रभु, हम कहाँ से लाएँगे, चोरी हम कर नहीं सकते, हेरा फेरी हम कर नहीं सकते, क्योंकि हम तेरा भय मानते हैं। ये जिस किसी बहन ने भी कहा, ये कमेंट में मुझे लिख दे, क्योंकि आप पर कल्याण होने जा रहा है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। बहुत से लोगों के बैंक बैलेंस को स्वर्गदूत टच कर रहे हैं, पॉकेट को टच कर रहे हैं, पर्स को टच कर रहे हैं। हालेलुया पिता। प्रभु की तेज सामर्थ बंधनों को तोड़ दे रही है, बंधनों को तोड़ दे रही है। धन राशि से संबंधित बंधन टूट रहे हैं, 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 बंधन टूटते जा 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 रहे हैं। यीशु के नाम से बंधन टूट रहे हैं, बंधन टूट रहे हैं। हालेलुया पिता। बंधन टूटते जा रहे हैं, बंधन टूटते जा रहे हैं, बंधन टूट रहे हैं, बंधन टूट रहे हैं यीशु के नाम से।
कई बंधन टूट जा रहे हैं यीशु के नाम से, पैसे गायब हो रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हम यहाँ पे पैसे रखते हैं, वो गायब हो जाते हैं। उन पैसों को स्वर्गदूत वापस उन जगहों पे लेकर आ रहे हैं यीशु के नाम से। अगर ऐसा आपके साथ हुआ है तो कमेंट करके जरूर बताएँ। प्रभु की सामर्थ को देखेंगे आप। हालेलुया। मैं जैसे जैसे प्रार्थना कर रहा हूँ, प्रभु की आशीष और अनुग्रह उतर जा रहा है। स्वर्गदूत से जैसे स्व-, स्वर्ग से जैसे कि उन आशीषों को जो धन से संबंधित हैं ऐसे गिरा रहे हैं स्वर्गदूत स्वर्ग से, जैसे कि वो बारिश की तरह। हालेलुया। आशीषें उतर रही हैं, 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 आशीषें उतर रही हैं। तमाम सुनने वालों पे देर सबेर आशीषें उतर रही हैं, आशीषें उतर रही हैं, आशीषें उतर कर आ रही है यीशु के नाम से। हालाबारू हरबा सांडा रबा यू खलाबरू खरबा सांडा रबा। Thank you पिता। बंधन टूट रहे हैं, बंधन टूट रहे हैं, बंधन टूट रहे हैं, बंधन टूट रहे हैं। कई लोगों का विश्वास बढ़ गया, कई लोगों की आत्माएँ करवट ले चुकी हैं। आ, यानी कि आपकी स्पिरिट चेंज हो गई, आपकी आत्मा चेंज हो गई, आपके सोचने समझने का तरीका चेंज हो गया। आज अनुग्रह का दिन है। प्रभु आप सभी को आशीष दे रहे हैं, धन पर आशीष दे रहे हैं, मगर कभी मत भूलिए कि जरूरत और लोगों को भी है। उनकी जरूरतों का सम्मान कीजिए, हेल्प कीजिए, मदद कीजिए, तभी हम प्रभु यीशु मसीह के बेटा और बेटी कहलाएँगे। धन्यवाद पिता, मैं विश्वास करता हूँ आपने पिता अनुग्रह कर दिया है सुनने वालों पर और बंधनों को तोड़ दिया है, रास्ता निकाल दिया है, धन से संबंधित आशीषों को स्वर्ग से उंडेल दिया है। उंडेलने के लिए अत्यंत धन्यवाद पिता। सारा आदर महिमा आपको देते हैं, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। सबको जय मसीह की। प्रभु आप सभी को बहुत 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 आशीष दे। आमीन, आमीन, आमीन।